JAI HIND हमारे सभी व्यूअर्स को। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सल्यूटों के बारे में। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों में सल्यूट मारा जाता है अपने सीनियर्स को, ठीक है। तो क्या उस सल्यूट का सिग्निफिकेंस होता है और कितने प्रकार के सल्यूट पूरे defence forces में है, उन सब के बारे में हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर करें आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारी बाकी वीडियोस को भी आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सो दैट आप अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड सभी अपडेट से जुड़े रहें। और जो सब बच्चे अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अग्निवीर फिजिकल अकेडमी हमने स्टार्ट कर दी है, जिसमें कि 90 डेज़ का आपका ट्रेनिंग मॉड्यूल होने वाला है। अकोमोडेशन एंड फूड उसमें आपको हम प्रोवाइड करेंगे, ट्रेनिंग देंगे आपको एक्स पैरा एस एफ ऑपरेटिव और वीकली बेसिस पर होंगे आपके गेस्ट लेक्चर्स। तो जो सब बच्चे हमसे जुड़ना चाहते हैं हम इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप वो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Indian armed forces, जिसमें आती है आपकी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। इसमें आपके ऑफिसर्स भी होते हैं, आपके जे सी ओज भी होते हैं और आपके ओ आर्स भी होते हैं। तो मैं बता दूं कि जो सबसे सीनियर्स होते हैं वो ऑफिसर्स होते हैं, देन जे सी ओज होते हैं एंड देन ओ आर्स आते हैं। तो जो छोटा होता है वो अपने बड़े को सल्यूट मारता है और जो सल्यूट और जो बड़ा है वो इन रिटर्न भी सल्यूट मार के उसके सल्यूट को एक्सेप्ट करता है। ये एक तरीका होता है defence forces में रिस्पेक्ट, जोश और कमराडरी दिखाने का अपने सोल्जर्स और अपने सीनियर्स के अगेंस्ट में, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्रॉपरली जब आपके सामने कोई आपका सीनियर होता है तो आप उसको सल्यूट मारते हो, तो उससे आप दिखाते हो कि भाई हम आपकी, आप हमारे से सुपीरियर हैं, आप हमसे बड़े हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं, हम आपके ऑर्डर को फॉलो करते हैं, तो इसीलिए हम आपको सल्यूट मार रहे हैं, राइट। और ये जो ट्रेडिशन है ये इंग्लिश के टाइम से स्टार्ट हो रखा है। मतलब जब अंग्रेज़ हमारे ऊपर राज करते थे तो उस टाइम से ही ये चलन शुरू हो रखा है, ठीक है। और मेजरली सल्यूट अब पूरे दुनिया में ही यूज़ होता है, ठीक है। हर आर्मी, हर नेवी और हर एयरफोर्स और बाकी भी जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं वो सल्यूट को यूज़ करती है as a significance of respect, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों के सल्यूट में डिफरेंस क्यों है। देखो यहाँ देखिए, यहाँ पे हमारे इनका सल्यूट देखिए आप, नेवी वालों का सल्यूट देखिए और एयरफोर्स वालों का सल्यूट देखिए, यहाँ पे डिफरेंस आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो क्या इनके बीच का डिफरेंस है वो हम आगे वीडियो में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं आर्मी का। जो आर्मी का सल्यूट होता है उसमें जो इनका पाम होता है, पाम देख जो रहे हैं आप, पान ये, ये होता है पूरा पाम, हथेली जिसको कहते हैं कि हथेली पूरी खुली होती है और पर्सन के साम-, बिल्कुल सामने बंदे को दिखती है जिसको आप सल्यूट मार रहे हो, ठीक है। अब इसको परफॉर्म कैसे करा जाता है, ये जो आपका हाथ होता है ये बिल्कुल 90 डिग्री के एंगल पे बना होना चाहिए, ठीक है, और आपके आईब्रो के बिल्कुल ऊपर होना चाहिए। अब क्यों मारा जाता है सल्यूट, ये हम बताते हैं आर्मी में। आर्मी में देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि हायरार्की होती है ऑफिसर्स, जे सी ओज एंड एन सी ओज की, ठीक है। तो जो, जो, जो सबसे जूनियर्स, जो जूनियर्स होते हैं वो अपने सीनियर्स को सल्यूट करते हैं। अब क्या होता है बेसिकली, ये जो ट्रेडिशन जब स्टार्ट हुआ था तो इसके पीछे का रीज़न ये था कि जब भी कोई वॉर होता था, इसका मैं पहले का सिग्निफिकेंस बता रहा हूँ और जो एक्चुअल सिग्निफिकेंस है वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो जब वॉर में कोई भी आर्मी जाती थी, जब ये शुरू हुआ होगा जिस टाइम पे, तो वहाँ पे जब आर्मी जाती जाती थी तो उसमें कमांडिंग ऑफिसर के पास जब भी कोई सोल्जर जाता था तो सल्यूट मारता था। उसमें सल्यूट मार के वो ये दिखाता था कि मेरे हाथ में अब कोई, मेरे हाथ में कोई वो बंदूक नहीं है, मैं कोई आपको हार्म नहीं पहुँचा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके ये जो रीज़न था, ये एक्चुअल रीज़न था सल्यूट मारने का कि मेरे पास कोई हथियार नहीं है और आप मेरे को ऑर्डर दे सकते हैं। तो ये रीज़न था आर्मी में सल्यूट का, और इस प्रकार मारा जाता है सल्यूट आर्मी का। दूसरा बात करते हैं नेवी का, ठीक है। नेवी में सल्यूट थोड़ा नीचे को फेस करके मारा जाता है। यहाँ पे देख रहे हैं आप, ये नीचे को फेसिंग है इनका हाथ। जैसे आर्मी वालों का ओपन हैंड था ना, बिल्कुल इनका बिल्कुल नीचे को फेस कर रहा है। देखो अब कैसे परफॉर्म करा जाता है कि 90 डिग्री का एंगल बनता है यहाँ आपका हाथ, हाथ से लेके शोल्डर तक, जैसे कि आर्मी के उसमें भी था। बट ओनली डिफरेंस आता है हथेली का। आर्मी में हथेली आपकी ओपन थी, यहाँ पे हथेली आपकी बिल्कुल क्लोज है नीचे की तरफ को। अब रीज़न इसका ये है कि जब जिस टाइम पे नेवी के सल्यूट स्टार्ट हुए उस टाइम पे जो सेलर्स थे उनके हाथ गंदे रहते थे, ठीक है। नेवी में भी देखो ऑफिसर्स होते हैं, जे होते हैं और सेलर्स होते हैं। तो सेलर जब अपने सीनियर को सल्यूट मारता था तो काम करके शिप में उनके हाथ गंदे रहते थे, तो वो हाथ में गंदा ना दिखाकर उसको नीचे को सल्यूट करते थे, सो that salute भी हो जाए और उनका हाथ गंदे हाथ भी ना दिखे, ठीक। Last but not the least है हमारा Indian air force. Indian air force का सल्यूट देखिए, बिल्कुल ओपन हैंड नहीं है, यहाँ पे पाम थोड़ा सा ऊपर को फेस कर रहा है स्काई की तरफ को, है ना, और एंगल यहाँ पूरा 90 डिग्री का है। और ये 2006 में इस सल्यूट को इंडियन एयरफोर्स ने लागू करा था। अब इसके पीछे का रीज़न ये है कि ये सिग्निफाई करता है कि हम स्काई की तरफ को ऑपरेट करते हैं, ठीक। यही तो बस यही डिफरेंस था आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के सल्यूट के बीच में। आज का वीडियो यहीं तक। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल जैसे कि Facebook और Instagram पे फॉलो कर सकते हो। वहाँ भी आपको हम सेम नाम agniveer online से मिलेंगे। तो अभी जाइए, फॉलो कीजिए और ऐसी प्यार देते रहिए। जय हिंद।